हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आज हम बात करेंगे common day to day problem के बारे में, जिसको gas बोलते हैं। gas क्या है, कहाँ आता है, कहाँ जाता है और उसके लिए हमें क्या करना चाहिए। मैं doctor Manish Kak, consultant gastroenterologist, liver specialist, Manipal hospital Ghaziabad. तो फ्रेंड्स, gas एक कॉमन प्रॉब्लम है। रोज़ हमारे पास पेशेंट आते रहते हैं कि डॉक्टर साहब gas हो गया, gas हो गया, दिक्कत आ रही है, पेट फूल रहा है, परेशानी हो रही है, एसिड बन रहा है, तेज़ाब बन रहा है, तो इसका क्या ट्रीटमेंट हो सकता है और इसका कारण क्या है। तो सबसे पहले हमें यह समझना है कि ये gas है क्या, ये कहाँ से आता है। तो जो हमारे पेट में डाइजेशन में जो gas होता है उसके दो रीज़न होते हैं। एक होता है जब हम खाना खाते हैं, पानी पीते हैं, तो हम खाना स्वेलो करते हैं, अंदर निगलते हैं। उस स्वेलोइंग प्रोसेस में खाने के साथ साथ कुछ हवा भी हमारे पेट में जाती है और हमारे पेट में फिर घूमता रहता है। और दूसरा gas का ओरिजिन होता है, कारण होता है, जो हम खाना खाते हैं, जो उसका मेटाबॉलिज्म होता है, जो खाने को काटने की प्रक्रिया होती है, जो खाने का डाइजेशन होता है, उस डाइजेस्टिव प्रोसेस में कुछ gas gas बनता है। तो gas के दो कारण मोटा मोटा होते हैं। एक स्वेलोड एयर, जो हम जो हम खाना खाते के टाइम पे स्वेलो करते हैं, और दूसरा जो अंदर का मेटाबॉलिज्म है। तो ये ज़्यादा कैसे बनता है? ज़्यादा बनने का कारण है अगर हमने स्वेलो ज़्यादा किया। वो क्यों स्वेलो ज़्यादा करते हैं? कभी हम फास्ट तेज़ तेज़ खाना खाते हैं, जल्दी जल्दी खाना खाते हैं, तो स्वेलोइंग ज़्यादा होती है। या कभी हमने ग्लास ऊंचा रख के करते पीते हैं तो हमारे साथ वो एयर ज़्यादा अंदर जाता है। और दूसरा, कभी कभी इंटेस्टाइन्स में कुछ इन्फेक्शंस, बैक्टीरियल ओवरग्रोथ्स, कुछ बैक्टीरियल चेंजेस होते हैं जिसके कारण gas की टेंडेंसी ज़्यादा बनती है। अब इसमें ऐड करती हैं कभी कुछ दवाएं जो गैस प्रोडक्शन ज़्यादा करती हैं, कभी कोई इन्फेक्शन जो gas का प्रोडक्शन ज़्यादा करती है, कभी बैक्टीरियल लोड इंटेस्टाइन्स में बढ़ता है जिससे gas ज़्यादा बनता है, और कभी कुछ खाने के पदार्थ हैं, कुछ वेजिटेबल्स हैं या कुछ पल्सेस हैं जिनसे गैस प्रोडक्शन ज़्यादा होता है। तो यदि आपको gas ज़्यादा बन रहा है, मतलब gas बनना किसको बोलते हैं, पेट फूल गया, डकारें ज़्यादा आ रही हैं या लैट्रिन के रास्ते से हवा ज़्यादा पास हो रहा है, खाने के बाद ब्लोटिंग, पेट फूलता है, तो हम कह सकते हैं कि gas का प्रोडक्शन ज़्यादा है। तो उसके लिए सबसे पहले तो ईटिंग हैबिट अपना ठीक करना है, मतलब धीरे धीरे स्लोली अच्छी तरह से चबा के खाना खाना है, मतलब हरीडली जल्दबाजी में खाना नहीं खाना है, और पानी कभी भी ऊंचे से नहीं पीजिए। और तीसरा, फिर अगर फिर भी gas ज़्यादा बन रहा है तो कुछ वेजिटेबल्स हैं जिनका मैं नाम लूँगा, जैसे एक तो पल्सेस हैं, दालें हैं, राजमा, छोले, मटर, बीन्स, इसमें गैस प्रोडक्शन ज़्यादा होता है, इसको आपको अवॉइड करना है। और वेजिटेबल्स में अनियन है, गार्लिक है और कैबेज, गोभी वगैरह, इसको खाने में कम करना है। इससे क्या है कि gas का प्रोडक्शन अंदर कम होगा तो आपको रिलीफ आ जाएगा। इसके बाद भी अगर प्रॉब्लम रहती है, आपने खाने का भी ख्याल रखा और वेजिटेबल वगैरह का भी ख्याल रखा, दूसरा खाने के बाद कुछ देर आधा पौना घंटा टहलना, घूमना या योगा वगैरह करना, ये भी gas में फ़ायदा देता है।
इसके बाद भी यदि रिलीफ नहीं होता है तो बेटर है आप एक नज़दीकी गैस्ट्रो या पेट के विशेषज्ञ से मिलिए, जो ये समझने की कोशिश करेंगे कि ये फिजियोलॉजिकल गैस है, मतलब नॉर्मल टाइप से ज़्यादा बन रहा है या किसी बीमारी से बन रहा है, तो उसका रोकथाम, उसका ट्रीटमेंट करना ज़रूरी है। क्योंकि कभी-कभी गैस का कुछ अंदर ऐसा भी प्रॉब्लम होता है जो आगे जाके दिक्कत हो सकता है, जैसे आंतों में कभी कुछ स्वेलिंग आ रही है या आंतों में इन्फेक्शन ज़्यादा हो रहा है या कभी-कभी आंतों में कोई अल्सर टाइप प्रॉब्लम हो रही है, तो वो हमें गैस का जैसा सेंसेशन देता है। कई बार मरीज़ों को आंतों में प्रॉब्लम होती है तो वो उनको समझ में नहीं आता है कि ये गैस है या अंदरूनी कुछ पेन है, तो वो डॉक्टर आपको देख के, समझ के, सिम्टम देख के, पेट का एग्जामिन करके हो सकता है कुछ टेस्ट ऑर्डर करें, जिससे ये समझने में हमें ईजी होगा कि ये गैस है, नॉर्मल गैस है, कोई ख़राब किस्म का प्रॉब्लम है या अंदर कोई सीरियस प्रॉब्लम चल रही है जिसके लिए आगे का ट्रीटमेंट हमें करना चाहिए। और दूसरी बात मैं ये कहना चाहूँगा कि कई बार मरीज़ों को गैस के बारे में ये भी एक गलत फहमी होती है कि ये गैस पेट से निकल के सिर पे जाता है, जोड़ों पे जाता है, तो अक्सर ये समझ लीजिए कि ये गैस आगे पीछे एस्केप नहीं कर सकता, ये पेट में ही रहता है, पेट में दिक्कत देता है, ऊपर आगे पीछे जाने वाला वैसा गैस का प्रॉब्लम नहीं होता। उसमें कुछ और भी रीज़न हो सकते हैं। जैसे मरीज़ हमारे पास आते हैं कि डॉक्टर साहब गैस बहुत हो गया, तो हम पूछते क्या दिक्कत है, बोले सिर में दर्द है। हम पूछते कोई पेट में दर्द है, कोई हाजमे की प्रॉब्लम है, बोलते नहीं डॉक्टर साहब कुछ नहीं है, बस केवल गैस है और सिर में दर्द है। इसका मतलब है आपको एक बार न्यूरो को दिखाना पड़ेगा, सिर के स्पेशलिस्ट को दिखाना पड़ेगा कि ब्रेन में कुछ प्रॉब्लम है क्या। हमेशा हर एक प्रॉब्लम को गैस पे मत डालिए। कई बार पेशेंटों को हार्ट में प्रॉब्लम होती है, हार्ट अटैक टाइप दिक्कत आती है, तो मरीज अगर डॉक्टर साहब गैस हो गया, तो गैस के बारे में ये बहुत इंपॉर्टेंट है समझना। लोगों को काफ़ी पब्लिक में मिसनॉर्मल है, गलतफहमी भी है कि ये गैस है, ये गैस, सब कुछ गैस नहीं है। कुछ चीज़ें सीवियर भी हो सकती हैं, कुछ चीज़ों में दिक्कत भी हो सकती है। तो उसका प्रॉपर असेसमेंट करना, ख्याल करना, अपने सिम्टम को समझना, और इन केस नहीं क्लियर हो पा रहा है तो नज़दीकी डॉक्टर को दिखाइए, Hospital में आ जाइए और इसका प्रॉपर ट्रीटमेंट कराइए। Thank you very much. नमस्कार।